रक्षाबंधन की तरह जन्माष्टमी को लेकर भी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है। इस बार जन्माष्टमी भी दो दिन मनाई जाएगी। कैलेंडर में 18 और 19 दोनों ही तारीख दिखा रहा है और लोग सोच रहे हैं अब जन्माष्टमी किसी दिन मनाएं। पंचांग के अनुसार 18 की रात से ही जन्माष्टमी लग जाएगी और व्रत भी उसी दिन रखा जाएगा। कब लगेगी तिथि? भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि 18 अगस्त 2022 बार की रात नौ बजकर इक्कीस मिनट से शुरू होगी। इसी दिन ध्रुव और वृद्धि योग भी बन रहा है। हिंदू धर्म में ये योग बहुत खास माने जाते हैं। अष्टमी तिथि का समापन 19 अगस्त 2022 शुक्रवार की रात दस बजकर पचास मिनट पर हो जाएगा। ऐसे में कृष्ण का जन्म अष्टमी में ही मनाया जाना चाहिए ताकि नवमी में 18 को ही त्यौहार मनाया जाएगा और व्रत भी रखा जाएगा। कुछ विद्वानों का मत है कि भगवान कृष्ण का जन्म अष्टमी तिथि को रात 12 बजे हुआ था, तो ये योग 18 अगस्त को बन रहा है, जबकि कुछ का मानना है कि 19 अगस्त को पूरे दिन अष्टमी तिथि रहेगी और इसी तिथि में सूर्योदय भी होगा, इसलिए जन्माष्टमी 19 अगस्त को मनाई जाएगी। लेकिन धार्मिक दृष्टि से देखा जाए तो कृष्ण का जन्म अष्टमी को 12 बजे रात को हुआ था, इसलिए यह त्यौहार 18 अगस्त को ही मनाया जाएगा। शुभ मुहूर्त। मथुरा के मंदिरों में 19 अगस्त की रात को श्री कृष्ण जन्माष्टमी मनाई जाएगी। वहीं द्वारकाधीश मंदिर और बांके बिहारी मंदिर में भी जन्माष्टमी 19 अगस्त को ही मनाई जाएगी। जन्माष्टमी की पूजा के लिए 18 अगस्त की रात बारह बजकर बीस मिनट से एक बजकर पाँच मिनट तक का मुहूर्त सबसे शुभ है। पूजा की अवधि कुल 45 मिनट की होगी। दूसरे दिन नवमी लग रही है, इसलिए अष्टमी के पूरे दिन यानी 18 को व्रत रखा जाएगा और रात को कृष्ण के जन्म के बाद ही चंद्रमा देखकर व्रत खुला खुलेगा। क्या है पूजा विधि? सुबह जल्दी उठकर स्नान करने के बाद व्रत पूजा का संकल्प लें। इसके बाद माता देवकी और भगवान श्री कृष्ण का चित्र या प्रतिमा पालने में लगाएं। भगवान को नए वस्त्र पहनाएं और उनके पालने को सजाएं। इसके बाद कृष्ण के आगे शुद्ध घी का दीपक जलाएं और तिलक करें। इसके बाद पूजन सामग्री जैसे अबीर, गुलाल, इत्र, फूल, फल आदि भगवान को चढ़ाएं।
पूजा के समय माँ देवकी, पिता वासुदेव, भाई बलदेव के साथ ही नंद बाबा, यशोदा मैया के नाम भी बोलें। अंत में माता देवकी को अर्घ्य दें और भोग लगाएं। भोग में तुलसी के पत्ते जरूर रखें। रात में 12 बजे बाद एक बार फिर से भगवान श्री कृष्ण की पूजा करें और कृष्ण को झूला झुलाएं और आरती करें। पंचामृत में तुलसी डालकर व माखन मिश्री का भोग लगाएं। पूजा के स्थान पर बैठकर थोड़ी देर भोजन करें।